Jay Prakash Narayan, नाम तो सुना ही होगा, और अगर आपने अभी तक Jay Prakash Narayan का नाम नहीं सुना है तो शर्म आनी चाहिए आपको। खैर, ये चैप्टर उनके द्वारा लिखा गया है और आप किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं या नहीं भी पढ़ रहे हैं तो ये चैप्टर आपको एक बार सुनना चाहिए, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं और समझते हैं। वैसे ये चैप्टर बिहार बोर्ड के क्लास 11th में दिया गया है, जिस चैप्टर का नाम है National Unity, राष्ट्रीय एकता, Nation राष्ट्र और Nationalism राष्ट्रवाद। राष्ट्रीय एकता क्या है, राष्ट्र क्या है और राष्ट्रवाद क्या होता है, ये Jay Prakash Narayan के शब्दों में हम लोग समझेंगे इस बात को। Jay Prakash Narayan का जन्म 1902 में और इनकी मृत्यु 1979 में हुई थी। पॉपुलरली कॉल्ड, लोकप्रियता के आधार पर इन्हें बुलाया जाता था लोकनायक। इनका पूरा नाम लोकनायक Jay Prakash Narayan. लोकनायक लोग इन्हें प्यार से बुलाते थे। Was one of the most prominent leaders, way prominent का मतलब होता है प्रमुख, वे प्रमुख नेताओं में से एक थे। एंड थिंकर्स और सोचने वाले विचारक in modern India, modern India के प्रमुख नेताओं और विचारकों में से एक थे Jayprakash Narayan. He played major role in the struggle for independence. उन्होंने आज़ादी के लिए जो स्ट्रगल की गई, आज़ादी के लिए जो संघर्ष किया गया, उसमें इन्होंने मेजर रोल, एक प्रमुख भूमिका अदा की। His struggle continued, उनकी जो स्ट्रगल थी, संघर्ष थी, उनका जो संघर्ष था वो कंटिन्यू रहा, जारी रहा, even after the country achieved independence. Bharat ने, जब देश ने इंडिपेंडेंस जब अचीव कर लिया, जब प्राप्त कर लिया आज़ादी, उसके बाद भी इनका संघर्ष जारी रहा। He played a major role in the socialist and Sarvodaya movements. उन्होंने सोशलिस्ट, समाजवादी और सर्वोदय जो आंदोलन हुआ था उसमें इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका, मेजर रोल इन्होंने प्ले किया था, अदा किया था। एंड फाइनली, और अंत में, in the movement against suppression of civil liberties, और जब नागरिकों के आज़ादी को दबाया जा रहा था 1974 से 77 के बीच में, 1974 से 1977 के बीच में, जब सिविल लिबर्टीज़ को सप्रेस किया जा रहा था, दबाया जा रहा था, उसके खिलाफ इन्होंने जो आंदोलन किया था, वो आंदोलन, उस आंदोलन को popularly known as JP movement, उस आंदोलन को जेपी मूवमेंट, जेपी आंदोलन का नाम दिया गया था। आप लोगों ने सुना होगा जेपी आंदोलन। बिहार के बड़े-बड़े नेता जैसे श्री लालू प्रसाद यादव, श्री नीतीश कुमार, ये सब जेपी आंदोलन के ही प्रोडक्ट हैं, नेता हैं, ठीक है। तो ये जेपी आंदोलन जो है वो उन इन्हीं के नाम पर जेपी आंदोलन नाम दिया गया था। इन दिस एक्सट्रैक्ट, इस सारांश में, from Jayprakash Narayan selected works, जो Jayprakash Narayan सेलेक्टेड वर्क्स जो किताब है उस किताब का ये सारांश है, मतलब मुख्य बातें इसमें ली गई है।
वॉल्यूम टू है वो, मतलब दूसरा उसका संस्करण है। जेपी एक्सप्लोर्स, Jayprakash Narayan, उनको शॉर्टकट में जेपी बोलते हैं, तो वो एक्सप्लोर करते हैं, बताते हैं the changing connotations of nation. ये जो राष्ट्र का जो कॉनोटेशन है, नेशन का जो अर्थ है, जो राष्ट्र का अर्थ है, अलग-अलग समय में राष्ट्र का अलग-अलग अर्थ दिया जाता है। आप लोग देखते होंगे राष्ट्रवाद का अलग-अलग समय में अलग-अलग अर्थ होता है, अलग-अलग वर्ग के लिए राष्ट्रवाद अलग-अलग चीज़ें हैं, अलग-अलग बातें हैं। वो यहाँ पर Jayprakash Narayan ने वो चीज़ें बताई है। चैप्टर स्टार्ट होगा तो आप देखेंगे, ठीक है। तो राष्ट्रवाद का जो अर्थ, बदलता हुआ अर्थ है, जो कॉनोटेशंस है, एंड नेशनलिटी और जो राष्ट्रीयता है उसका जो बदलता हुआ अर्थ है होता है at different points of time, अलग-अलग समय पर अलग-अलग जो राष्ट्रवाद और राष्ट्रीयता का जो अर्थ बदलता रहता है उसके बारे में इन्होंने बताया है, एक्सप्लोर किया है। The meanings of nation and nationality depend heavily, जो नेशन और नेशनलिटी का जो मीनिंग है, मतलब राष्ट्र और राष्ट्रीयता का जो अर्थ है वो डिपेंड करता है, निर्भर करता है हैवीली, अधिकतर, ज़्यादातर on the circumstances of the state, उस राज्य या उस देश की जो स्थिति है, जो परिस्थिति है उस समय की, and the structure of society, और वहाँ की जो सोसाइटी है उसका जो स्ट्रक्चर है, जो बनावट है, उस हिसाब से नेशन और नेशनलिटी का अर्थ बदलता रहता है। हाउएवर इन अल्टीमेट, यद्यपि आखिरकार एनालिसिस, हाउएवर अल्टीमेट एनालिसिस, जो अंतिम जो एनालिसिस है, जो अंतिम जो तर्क है या अंतिम जो बात है, it means that, इसका मतलब ये है कि द लोअर क्लासेस, जो लोअर क्लास है, जो निम्न वर्ग के जो परिवार हैं, जो वर्ग हैं, ठीक, the masses और जो मास है, जो जो मध्यम वर्ग निम्न वर्ग का जो मास जो जनता है, जो भारी मात्रा में जो जनता है, शुड फाइट इंपेरियलिज्म, उन्हें इंपेरियलिज्म से फाइट करना चाहिए, उन्हें उन्हें साम्राज्यवाद से लड़ना चाहिए, not to secure their own freedom, अपने फ्रीडम के लिए नहीं, अपने फ्रीडम को सिक्योर करने के लिए नहीं। ये जो मास, अब देखिए ध्यान से सुनिए इस बात को, आज़ादी के समय में जो लड़ाई चल रही थी उस समय जो अब भारत था वो हमेशा से तीन वर्गों में विभाजित रहा है, एक निम्न निम्न वर्ग, एक निम्न मध्यम वर्गीय वर्ग और एक मध्यम वर्ग और एक हाई क्लास मतलब उच्च वर्ग, जिसमें पूंजीपति, उसके बाद व्यापारी या अमीर लोग आप बोल सकते हैं वो। तो उसमें क्या था कि भारत जब आज़ाद हो रहा था या भारत जब आज़ाद होता तो लोगों को ये डर था, जो गरीब लोग थे उनको ये डर था कि कहीं भारत आज़ाद होने के बाद पूंजीपतियों के हाथ में या अमीर लोगों के हाथ में, राजा महाराजाओं के हाथ में, ज़मींदारों के हाथ में न चली जाए, ठीक है। इसलिए कहते हैं कि However, ultimate analysis, it means that the lower classes, the masses, should fight imperialism not to secure their own freedom from exploitation. Exploitation से, शोषण से, शोषण से जो आज़ादी मिल, मिलेगी, जो फ्रीडम मिलेगा, उसको सिक्योर करने के लिए, उसको सुरक्षित करने के लिए नहीं लड़ना चाहिए। बट लेकिन किस लिए लड़ना है उन लोगों को, उन गरीब लोगों को? To enthrone the bourgeois and the landed magnates. जो बुर्जुआ वर्ग थे, बुर्जुआ वर्ग का मतलब होता है ऐसे वर्ग जो लोगों, जो धन जुटाने पर ज़्यादा जोर देते हैं, अमीर वर्ग को बुर्जुआ वर्ग कहा जाता है, पूंजीपति वर्ग को, ठीक है। तो बुर्जुआज जो थे और जो लैंडेड मैग्नेट्स थे, जो अमीर, जो रईस व्यक्ति थे, उनको गद्दी पर बिठाने के लिए आज़ादी की लड़ाई लड़नी चाहिए। उस समय ऐसा था लोगों के मन में कि हम लोग अपने लिए आज़ादी की लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, बल्कि उन रईस लोगों को, जो ज़मींदार रईस लोग हैं और जो पूंजीपति लोग हैं, जो बुर्जुआज हैं, उनको इंथ्रोन करने के लिए, सिंहासन पर बिठाने के लिए हम लड़ रहे हैं। Who themselves do not participate in that fight. जो खुद, जो ये जो पूंजीपति और ये जो वर्ग थे, वो हाई क्लास जो थे, वो खुद आज़ादी की लड़ाई में भाग नहीं लिए। Did not, उन लोगों ने खुद पार्टिसिपेट नहीं किया उस फाइट में, उस लड़ाई में। In the place of the imperial power, imperial power के रूप में, शाही शक्ति के रूप में, राजा महाराजा के जो पास पावर होता है लड़ने का, उसकी अब अलग फौज होती है, उस रूप में उन्होंने लड़ने का, उन्होंने नहीं लड़ाई किया। This unity can be maintained only at the cost of mass consciousness. जो मास कंससनेस है, जो जन चेतना है, लोगों की जो चेतना है, जो कंससनेस है, उसकी कीमत पर इस यूनिटी को बनाए रखा जा सकता है। क्योंकि अमीर लोगों के हिसाब से तो एकता गई, अमीर लोगों को आप साथ लेकर के एक कैसे हो सकते हैं? एक गरीब एक अमीर के साथ अगर एकता बनाना चाहे, ये इम्पॉसिबल है। कहने के लिए हाँ ठीक है, अभी अभी आप देख लीजिए, कहने के लिए ठीक है, जो गरीब हैं जो अमीर हैं सब एक दूसरे से एक सूत्र में बंधे हुए हैं, लेकिन जब आप उन लोगों के पास रहिएगा, उन लोगों का हाव भाव या उन लोगों का बिहेवियर देखिएगा गरीब लोगों के प्रति, तब तब आपको लगेगा कि नहीं, ये कभी एक दूसरे से एकता के सूत्र में बंध ही नहीं सकते हैं। तो ये जो यूनिटी थी उस समय, ये जो एकता का जो बंधन था, ये तभी मेंटेन किया जा सकता था जब जन चेतना को सहारा बनाकर लोगों को, लोगों को जागरूक किया जाए राष्ट्रवाद के प्रति। लेकिन उसमें फ़ायदा किसका था? लोग ऐसा, ऐसा मानना था Jayprakash Narayan का कि इसमें फ़ायदा जो है वो बड़े-बड़े अमीर पूंजीपतियों, पूंजीपति लोगों का था। ठीक है, चलिए अब और डिटेल्स में इस चैप्टर को समझते हैं।
चैप्टर स्टार्ट, ठीक है, ध्यान से सुनिए। What is national unity? National unity क्या है? राष्ट्रीय एकता क्या है? What is nation? राष्ट्र क्या है? एंड what is nationalism? और राष्ट्रवाद क्या है? Let us compare two notable events of our national history. हमारे जो नेशनल हिस्ट्री है, जो राष्ट्रीय इतिहास है, उसके दो नोटेबल इवेंट को कंपेयर करते हैं, दो खास इवेंट को, दो घटना या कार्यक्रम, ठीक है। तो दो खास नोटेबल, नोटेबल इवेंट को हम लोग कंपेयर करते हैं। 1857 एंड 1885, अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ था और अठारह सौ पचासी ईस्वी में क्या हुआ था। There were only 28 years that separated those two events. सिर्फ 28 साल ने उन दोनों इवेंट को सेपरेट कर दिया, अलग कर दिया। आप बताइए 1857 में क्या हुआ था? 1857 में भारत में सबसे बड़ा युद्ध, सबसे बड़ा, अ, क्रांति, अ, सबसे बड़ी क्रांति अंग्रेजों के खिलाफ की गई थी, जिसमें देश के कोने-कोने से, अ, से सिपाहियों ने, राजाओं ने, अलग-अलग, अ, वर्गों ने, अ, अंग्रेजी सत्ता के खिलाफ, अ, युद्ध शुरू कर दिया था। और 1885 में क्या हुआ था? 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, कांग्रेस पार्टी जो आप अभी सुन रहे हैं, उसकी स्थापना हुई थी। हुआ क्या था कि 1857, 1857 में तो युद्ध किया गया था, लेकिन जब कांग्रेस की स्थापना की गई थी तो कांग्रेस की स्थापना एक अंग्रेज के द्वारा की गई थी। और उस समय 1885 में, उसके ठीक अट्ठाईस, अ, ट्वेंटी एट ईयर्स के बाद, ठीक है, 1885 में जब कांग्रेस की स्थापना की गई थी, उस कांग्रेस के स्थापना में, अ, जो उसका मुख्य उद्देश्य था, जो एक अंग्रेज के द्वारा किया गया था, ए ओ ह्यूम के द्वारा, उसमें उसका मुख्य उद्देश्य भारत अंग्रेजों से आज़ादी पाना नहीं था। उस कांग्रेस की स्थापना का मुख्य उद्देश्य था जो अंग्रेजी, जो अंग्रेज जो शासन चला रहे हैं भारत में, उसमें जो, अ, कुर्सी पर जो, जो जिस पद पर अंग्रेजी अधिकारी बैठे हुए हैं, उस पद पर ज़्यादा से ज़्यादा भारतीय अधिकारियों को बैठने के लिए बैठ, बैठाया जाए, इसके लिए, अ, कांग्रेस पार्टी की स्थापना की गई थी। लेकिन फिर बाद में 1930 ईस्वी में कांग्रेस ने स्वराज की घोषणा कर दी, मतलब अब हमको अंग्रेज़ों के अंदर नहीं रहना है, अब हमें, अ, अलग राज्य चाहिए, अपना राज्य चाहिए। 1930 ईस्वी में जाकर के ये कांग्रेस, कांग्रेस ने घोषणा की थी। लेकिन उस समय जब कांग्रेस की स्थापना हुई थी, उस समय कांग्रेस पार्टी का ये उद्देश्य नहीं था कि हमें स्व-, हमें स्वराज चाहिए। उनका उद्देश्य ये था कि हमें अंग्रेज ही चलाए, लेकिन उसमें जो पद है उस पर भारतीयों को बिठाया जाए, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे दोनों का, दोनों में क्या हुआ था दोनों ईस्वी में। तो सिर्फ इस 28 ईयर्स ने इस दोनों इवेंट को, इस दोनों इवेंट ने, इस दोनों ईयर को 28 ईयर्स ने दोनों को अलग कर दिया। येट फिर भी they wrought an incredible change in national outlook. फिर भी उन, उन्होंने राउट का मतलब होता है गढ़ा गया, एन इनक्रेडिबल चेंज एक अविश्वसनीय परिवर्तन नेशनल आउटलुक में, जो राष्ट्रीय जो दृष्टिकोण था उसमें एक अविश्वसनीय बदलाव हो गया। अविश्वसनीय बदलाव, अब आप सोच सकते हैं अठारह में लड़ा गया था कि अंग्रेज को भगाओ, अंग्रेज को भगाओ, अंग्रेज को भगाओ, लेकिन ठीक 28 साल के बाद ये हो गया कि अंग्रेज रहे लेकिन उसमें पदों पर सिर्फ भारतीयों को बिठाया जाए। कितना बड़ा चेंज ये हुआ था 28 साल में मात्र। 1857 witnessed an open and armed struggle for sovereign power. 1857 जो है वो गवाह है, विटनेस है किस बात का? An open and armed struggle, एक खुला और हथियारों वाला संघर्ष था। किसके लिए? सॉवरेन पावर के लिए। सॉवरेन पावर का मतलब होता है एक सार्वभौम, सार्वभौम मतलब एक पूरी तरीके से शक्ति के लिए, पावर के लिए, कि पूरे देश पर हमारा पावर हो, अंग्रेज का पावर नहीं हो। लेकिन 1885 an act of humble petitioning, लेकिन 1885 में क्या हुआ? एक विनम्र पिटीशन दिया गया, याचिका दायर की गई अंग्रेजों, अंग्रेजों को कि भारतीयों को भी अपने कमीशन में, रॉयल कमीशन था, उसमें भारतीयों को भी हिस्सा दिया जाए, पद दिया जाए। From a struggle for sovereign power to prayer for royal commission, sovereign power का जो स्ट्रगल था उससे लेकर के और रॉयल कमीशन में जगह बनाने का जो प्रार्थना थी, मार्क्स ग्रेट चेंज, उसने एक बहुत बड़ा चेंज, बहुत बड़ा परिवर्तन ला दिया। येट द लेटर, लेकिन बाद में has been called the beginning of the formulation of India's demand, लेकिन बाद में इसे किस चीज़ का नाम दिया गया? Beginning of the formulation of India's demand. भारतीय लोगों का जो डिमांड था, भारतीय लोगों की जो मांग थी, उस मांग को अंग्रेजों से मनवाने के लिए, मन-, मंगवाने की शुरुआत हो चुकी थी। मतलब ये कि अब पहला कदम उठ चुका था अंग्रेजों से अपनी बात मनवाने के लिए। देखिए, एक ही बार किसी पावरफुल व्यक्ति को अगर आप हराना चाहते हैं, भगाना चाहते हैं, तो उसके लिए धीरे-धीरे प्रोसेस किया जाता है, धीरे-धीरे उसके लिए कदम उठाया जाता है। तो बाद में इस चीज़ को क्या नाम दिया गया कि हम लोग, अ, इस बात में सफल हुए कि ये जो था 1885 में जो अंग्रेज़ों के साथ पिटीशन किया, किया गया था कि रॉयल कमीशन में, मतलब भारत, भारत को जो संचालित किया जाता है उसमें भारतीय लोगों को हिस्सेदारी दी जाए, इसको बाद में नाम दिया गया the beginning of the formulation of India's demand. ठीक है, If however, यद्यपि अगर if both 1857 and 1885 represented national movements, अगर दोनों ही, दोनों को ही या दोनों ही अगर राष्ट्रीय आंदोलन को रिप्रेजेंट करते हैं, राष्ट्रीय आंदोलन का नाम नाम है अगर दोनों का, इट इज़ ऑब्वियस, तो ये एकदम सही है कि nationalism means different things at different times. इसका मतलब है कि राष्ट्रवाद का अर्थ अलग-अलग समय में, डिफरेंट टाइम में डिफरेंट होता है, क्योंकि 1857 में तो राष्ट्रवाद का अलग अर्थ था और 1885 में तो राष्ट्रवाद का अलग अर्थ हो गया। The difference lies not only in its objectives, और ये जो डिफरेंस है ये केवल इसके उद्देश्य में, इसके ऑब्जेक्टिव में निहित नहीं है, but also in its human content, बल्कि ये जो मनुष्य का जो कंटेंट है, जो मनुष्य का जो सोच है, उसमें भी ये है। इन 1857, अठारह सौ सत्तावन में feudal chiefs, feudal, feudal chiefs का मतलब होता है, फ्यूडल का मतलब होता है सामंत, सामंती लोग जो थे, मतलब जो लोग, जो लोग आम लोगों को, गरीब लोगों को ज़मीन देते थे रहने के लिए और बदले में उनसे अपन, उनसे युद्ध करवाते थे, लड़वाते थे, सैनिक में भर्ती करते थे, उनके, उनके लिए उन, उन गरीब लोगों को लड़ना पड़ता था उस ज़मीन के लिए और उसको सुरक्षा भी देते थे, ठीक है, उसको फ्यूडल कहा जाता था। तो जो फ्यूडल चीफ्स थे एंड their soldiers, और उसके जो सिपाही थे, were the nationalist in eighty, eighteen fifty seven में वो लोग नेशनलिस्ट थे, वे लोग राष्ट्रवादी थे। लेकिन इन 85, लेकिन 85 में क्या हुआ, 72 जेंटलमैन, बहत्तर सभ्य पुरुष, बहत्तर gentleman extracted from the middle classes, जो मिडिल क्लास से आए हुए थे, including the cadre of retired government servants, जो रिटायर गवर्नमेंट सर्वेंट्स थे, अंग्रेज गवर्नमेंट सर्वेंट मतलब उस समय के अंग्रेजों के अंदर काम करने वालों को गवर्नमेंट सर्वेंट कहा जाता था, क्योंकि वही गवर्नमेंट थी, वही सरकार थी। तो जो जो लोग रिटायर हो चुके थे, बहत्तर लोग, वे लोग आए उसमें 1885 में, और मैंने बता दिया 1885 में क्या हुआ था। तो अब इसका मतलब अब ये लोग जो हैं वो नेशनल, नेशनलिस्ट हो गए, राष्ट्रवादी हो गए, ठीक है। दीज फैक्ट्स, और ये जो फैक्ट हैं, ये जो तथ्य हैं, throw a flood of light, ये लाइट का फ्लड डालती है, लाइट का बाढ़, मतलब बहुत सारा लाइट, बहुत सारा प्रकाश डालती है on the problem of nationalism and national unity. Nationalism, राष्ट्रवाद और राष्ट्रीय एकता पर प्रकाश डालती है, उनकी समस्याओं पर प्रकाश डालती है, ठीक है। Neither the feudal chiefs who fought in 1857 ना तो फ्यूडल चीफ्स ने 1857 में लड़ाई किया था, ध्यान देखिए, ध्यान दीजिएगा इस बात पर, जो फ्यूडल चीफ्स थे 1885 में तो आए रिटायर्ड गवर्नमेंट वाले, जो हम लोग भारत के लिए, हम, हम भारत के लोगों की मांग को हम उठाएँगे अंग्रेजी सरकार में, लेकिन वो लोग 1850, 1857 में लड़ने के लिए नहीं आए थे। नॉर द बाबूज, लेकिन ना वो बाबू लोग आए थे who founded the Congress in 1885, और ना ही 1885 में जो कांग्रेस की स्थापना हुई थी वे बाबू लोग 1857 में, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की लड़ाई में हिस्सेदारी उन लोगों ने नहीं ली थी। ठीक है, कंप्राइज द होल Nation, उन लोगों, वे लोग होल Nation को, पूरे देश को, पूरे राष्ट्र को कंप्राइज नहीं कर सके, एकत्रित नहीं कर सके, संगठित नहीं कर सके। ठीक है, फॉर द पीजेंट्स इन 1885, किसके लिए? पीजेंट्स के लिए। पीजेंट देखिए, पीजेंट मतलब भी किसान होता है और फार्मर मतलब भी किसान होता है। फार्मर का मतलब हुआ जिसके पास अपनी ज़मीन है वो किसान हो गए। पीजेंट का मतलब होता है भूमिहीन किसान, जिसके पास ज़मीन नहीं है, जो दूसरों के खेत में काम करते हैं। ठीक है, सॉरी हम दूसरे जगह पे आ गए, कोई दिक्कत नहीं है, अर्थ तो समझा दिए ना। ठीक है, comprise the whole nation and stood for all classes and and group within it, और वे लोग ना पूरे देश के लोगों को और पूरे देश के वर्गों के अलग-अलग ग्रुप, अलग-अलग वर्ग के जो लोग थे, अलग-अलग, मैंने अभी वर्गों के बारे में बात किया था, उन लोगों को एक सूत्र में बांधने में वे लोग सफल नहीं हो पाए। It would have been comic for the peasants in 1885 to have united with the babus in demanding seats in the council. ये तो किसानों के लिए एक मजाक हो गया था कि 1885 में, 1885 में, अ, कि बाबू लोगों के लिए, जो बड़े-बड़े बाबू लोग थे, उन लोगों के लिए वो किसान लोग एक यूनाइट हो जाएँ, एक हो जाएँ, इन डिमांडिंग, किसकी डिमांड करने के लिए? काउंसिल में, जो काउंसिल हो रही थी, मतलब अंग्रेज, अंग्रेजों का जो रॉयल कमीशन था, जो देश को चलाते थे, उनका काउंसिल होता था, उसमें पद पर बिठाया जाता था लोगों को कि देश में किस तरह से देश का शासन चलाया जाएगा। ठीक है, उस देश को, उस देश, उस पद पर कौन बैठेगा? उस पद पर बैठेंगे बड़े-बड़े रिटायर गवर्नमेंट ऑफिसर्स। ठीक है, अब उनके लिए किसान लोग अंग्रेजों से लड़ाई करें, आपको क्या लगता है लड़ेंगे वो उन बाबू लोगों के लिए कि वो बाबू लोगों को काउंसिल में सीट मिल जाए? क्यों? क्योंकि तब तो फिर बात नहीं न थी आज़ादी की, तब तो आज़ादी का उद्देश्य ही नहीं था कांग्रेस का, उन बाबू लोगों का। उन लोगों का उद्देश्य था कि काउंसिल में जो परिषद था उसमें सीट मिल जाए और हम लोग भारत, भारत के लोगों के हित में फैसला करें। तो उन लोगों को सपोर्ट करना, करने की जो आशा थी पीजेंट लोगों के लिए एक मजाक ही था। And more jobs for the English educated, और इंग्लिश पढ़े हुए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जॉब मिले अंग्रेज के पदों पर, इसके लिए। अब कौन किसान इसमें मदद करेगा, क्योंकि किसान तो इंग्लिश पढ़े लिखे थे नहीं। परहैप्स शायद it is not quite obvious even now that, आज भी ये ऑब्वियस नहीं है आज के डेट में, आज के डेट में, ठीक है, ये, अ, ये ठीक नहीं है कि it is only slightly less comic today to accept the peasants to unite. आज के डेट में आप किसानों को एकत्रित कर लीजिए, कौन किसान एकत्रित होगा अमीर लोगों की भलाई के लिए, कि अमीर लोगों को पद मिल जाए, अन-, अमीर लोग, अ, गद्दी पर बैठ जाएं, अमीर लोग देश को चलाएं, इसके लिए कौन किसान एकत्रित होगा? अगर आज का किसान एकत्रित नहीं हो रहा है तो लोग बदलते नहीं है, लोगों की सोच नहीं बदलती है। उस समय किसान कैसे एकत्रित हो जाते? ठीक है, again with the babus in fighting for an undefined Swaraj and mysterious thing called the motherland. जो मिस्टीरियस थिंग जिसे मदरलैंड कहा जाता था, अ, मातृभूमि कहा जाता था, और अनडिफाइंड स्वराज, और ऐसा स्वराज जिसको अभी तक डिफाइन नहीं किया गया था, परिभाषित नहीं किया गया था, और मातृभूमि जो थी वो तो मिस्टीरियस ही थी, क्योंकि किसी को पता भी नहीं था कि हमारा देश कहाँ से कहाँ तक है। ठीक है, उसके लिए लड़ना और बाबू लोगों का साथ देना, ये भाई किसी मजाक से कम नहीं था उस समय। अब यहाँ पर उन्होंने बताया कि 1857 एंड 1885 क्या था। 1857 वाज द ईयर, वो वर्ष संतावन जो था वह साल था of, of the so called sepoy mutiny, जो तथाकथित सिपाहियों का विद्रोह था, मतलब सिपाहियों का विद्रोह नहीं था इन Jayprakash Narayan के हिसाब से। And 1885 was the birth year of the Indian National Congress, और इसमें 18, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। I have said above the, मैंने ऊपर आपको कहा है, मैंने मतलब Jayprakash Narayan ने, the nationalism in its modern sense, आधुनिक युग में, आधुनिक, अ, सेंस में, आधुनिक अर्थ में जो मेट-, जो Nationalism है, जो राष्ट्र, जो राष्ट्रवाद है, is a recent development and grew with the nation. उसने राष्ट्र के साथ और राष्ट्र के साथ बढ़ा है और विकास किया है। स्टेट्स ऑफ कैपिटलिज्म, किस चीज़ का स्टेट? कैपिटलिज्म का स्टेट, मतलब पूंजीवाद का राज्य, पूंजीवाद का देश। क्योंकि अभी भी आप देख लीजिए, आप लोग गौर करेंगे कि आज के डेट में भी, आज के दिन में भी देश में जो बड़े-बड़े नेता होते हैं वो पूंजीपतियों के हाथ की कठपुतली होते हैं। ठीक है, पूंजीपति लोगों के हाथ की कठपुतली होते हैं बड़े-बड़े नेता, वो उनको फंड करते हैं और वो उनको फंड करते हैं। पूंजीपति जो है वो फंड करता है, अ, नेता को सरकार बनाने के लिए, इलेक्शन में खर्चा करने के लिए, और जो नेता है वो पूंजीपति को हेल्प करता है कारखाना लगवाने में, कंपनी बिठवाने में। ठीक है, psychological equivalents of the nation, ये सब साइकोलॉजिकल इक्विवेलेंट है, जो मनोवैज्ञानिक रूप से समान है नेशन के लिए, राष्ट्र के लिए। हाउएवर, यद्यपि in the sense of political institutions, political institutions जो हैं, पॉलिटिकल जो संस्थाएं हैं, उनके हिसाब से being made the centre of the loyalties of men to their kings and the devotion of the Greek to his city. उस समय जैसे राष्ट्र का क्या अर्थ था ग्रीक में, ग्रीक में राष्ट्र का क्या अर्थ था कि जो लोगों की जो लॉयल्टी थी, लोगों की जो वफादारी थी, वो वहाँ के राजा के लिए थी, और राजा की जो वफादारी थी, ग्रीक की जो वफादारी थी, वो वहाँ के लोगों के लिए थी। ऐसा था ग्रीक का राष्ट्रवाद। I am using the word nationalism in this broad sense here. मैं इस विस्तार अर्थ में राष्ट्रवाद को बताना चाहता हूँ। Jayprakash Narayan बोलते हैं कि राष्ट्रवाद का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि जो जनता है, जो आम जनता है, वो सिर्फ पूंजीपतियों के लिए काम करे या वो सिर्फ राष्ट्रवाद के लिए काम करे, देश के लिए काम करे, बल्कि देश के उच्च पदों पर बैठे लोगों का भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो भी आम जनता के लिए काम करे। ठीक है, हाँ, ये तब उचित होता जब बड़े-बड़े पूंजीपति आम लोगों के हित में काम करते। लेकिन आपको क्या लगता है कि मुझे तो सिर्फ एक टाटा जो है, रतन टाटा जो हैं, श्री रतन टाटा, उनका नाम इज्जत से लेना चाहिए, वही उन्हीं को मैं देखता हूँ देश हित में या आम लोगों के हित में कार्य करते हुए, पैसा देते हुए या फंड करते हुए, लोगों की मदद करते हुए अलग-अलग इवेंट्स में। और बाकी सारे पूंजीपति मरे पड़े हैं क्या? तो फिर उनके खिलाफ तो लोगों के मन में असंतोष जो है वो तो आएगा ही, डिसकंटेंट तो आएगा ही। ठीक है, चलिए आगे अगला पेज देखते हैं। दस वी सी दैट, इसलिए हम लोग देखते हैं कि ए नेशन, एक राष्ट्र, डज not in reality, वास्तविकता में, मीन द होल नेशन, एक राष्ट्र का मतलब पूरा का पूरा नेशन नहीं होता है। Nor does nationalism comprise the interest of all classes and groups within it, ना ही जो Nationalism है, जो राष्ट्रवाद है, वो कंप्राइज करता है, मतलब समावेश करता है, शामिल करता है the interest of all classes, सारे जातियों और सारे जो ग्रुप के लोग हैं, अलग-अलग वर्गों के जो लोग हैं, निम्न वर्ग, मध्यम वर्ग, उच्च वर्ग, सारे वर्गों के इंटरेस्ट को, सारे वर्गों के हितों को शामिल करके राष्ट्रवाद को नहीं देखा जाता है। राष्ट्रवाद का अर्थ ये नहीं होता है कि सारे ग्रुपों, ग्रुप के लोगों के हितों को, हाँ कहने के लिए होता है, कहने के लिए तो बिल्कुल होता है, लेकिन क्या, लेकिन क्या एक साथ सारे वर्गों के लोगों का हित होता है? आप थोड़ा सोच के बताइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा वीडियो के, वीडियो को लेकर के, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिएगा। बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं, ठीक है। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसा लगा, और लाइक भी कर दीजिएगा। हमारा दूसरा चैनल भी है proud to be Bihari 2.0, जिस पर हम आर्ट्स के सब्जेक्ट्स अपलोड करेंगे बहुत जल्द। खैर आगे पढ़ते हैं। क्लास टेंथ वाले का मैथमेटिक्स अपलोड होता है। अगर आप लोगों के अगल बगल में टेंथ के बच्चे हो तो उसे ज़रूर बोलिएगा, मैंने अपना बेस्ट दिया है उसमें, वो भी देखें, उनको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा उससे। चलिए आगे पढ़ते हैं। क्या है, एट डिफरेंट टाइम्स, अलग अलग समय पर different classes constitute the nation, अलग अलग वर्ग राष्ट्र का निर्माण करते हैं। अलग अलग वर्ग, कभी निम्न वर्ग राष्ट्र का निर्माण करते हैं, कभी मध्यम वर्ग राष्ट्र का निर्माण करते हैं, कभी पूंजीवाद, पूंजी वर्ग राष्ट्र का निर्माण करते हैं। And give expression to nationalism, और वे अपनी हिसाब से, अपने हिसाब से वे लोग राष्ट्रवाद को परिभाषित करते हैं, राष्ट्रवाद के बारे में अपना एक्सप्रेशन रखते हैं, अभी अपनी अभिव्यक्ति देते हैं। What class और group would play this role at a given time depends upon the circumstances of history and the structure of society. कौन सा क्लास, कौन सा वर्ग या कौन सा समूह वुड प्ले this role, ये रोल अदा करेगा एट ए गिवन टाइम, एक दिए हुए समय में, ये डिपेंड करता है upon the circumstances of history, वो इतिहास के परिस्थितियों पर निर्भर करता है, सर्कमस्टांस, सर्कमस्टांसेस पर निर्भर करता है, and the structure of society, और समाज के बनावट पर निर्भर करता है, स्ट्रक्चर पर निर्भर करता है। इट मे ऑफन हैपन, ये अक्सर होता है कि the so called national interest, तथा कथित जो नेशनल हित है, जो राष्ट्र हित है, जो सच में राष्ट्रहित होता नहीं है, बस कहने के लिए so called national, national interest जो होता है, ऑफ द मोमेंट, उस क्षण का, is actually against the real interest of the majority of the people. वो वास्तव में जो लोगों का जो मेजोरिटी है, जो बहुत अस-, बड़े लोगों की जो समूह है, उनके हितों के खिलाफ होता है। ठीक है। When the cry of the nation, when the cry of, जब ये आवाज़ उठी, द नेशन इन डेंजर, कि राष्ट्र खतरे में है, कहाँ पर आवाज़ उठी, इंडिया में नहीं, was raised in general election of 1931 in Great Britain. Britain में 1931 में जब जनरल इलेक्शन हुआ और उस समय जो आवाज़ उठी कि राष्ट्र खतरे में है, the purpose in reality was, उस समय, अ, लोगों, उन, उस समय लोगों का क्या उद्देश्य था, उस समय वास्तव में राष्ट्र खतरे में नहीं था, लेकिन लोगों का उद्देश्य क्या था, टू स्टैम्पीड, कि भगदड़ मच जाए द पीपल, लोगों में, into voting for perpetuation of British capitalism. British capitalism जो है, जो, अ, अंग्रेजी, अंग्रेजी, अंग्रेजी जो साम्राज्यवाद है, अंग्रेज जो अपना साम-, साम्राज्यवाद का मतलब क्या होता है, कैपिटलिज्म का मतलब क्या होता है, साम्राज्यवाद का मतलब होता है अपने साम्राज्य को फैलाना, एक देश से दूसरे देश, दूसरे देश से तीसरे देश को अपना गुलाम बनाना, अपनी अपनी प्रॉपर्टी, अपनी, अपना क्षेत्र, क्षेत्रफल जो है वो फैलाना, इसी को कैपिटलिज्म कहा जाता है, साम्राज्यवाद कहा जाता है। उसमें स्थिरता आए, क्योंकि अंग्रेज जो थे वे दूसरे देशों में तो आ, अपना वर्चस्व बढ़ा रहे थे, लेकिन अंग्रेज इंग्लैंड में खुद उन, उनकी स्थिति थोड़ी दयनीय हो रही थी, खराब हो रही थी। इसके खिलाफ आवाज़ उठाया गया कि परपिचुएशन का मतलब होता है स्थिरता, अस्थायीकरण, कि अंग्रेज़ों का जो साम्राज्यवाद है उसमें अस्थायीकरण हो, रुक जाए और जितना उनके पास है ब्रिटेन ब्रिटेन के पास, उसके सत्ता के पास, लोगों के पास, वो वहीं पर रुक जाए, उसी को कंट्रोल किया जाए अच्छे से। Standing as it did for their exploitation and economic bondage, ये जो था वो उनके शोषण और इकोनॉमिक बॉन्डेज के लिए था। मतलब इकोनॉमिक बॉन्डेज का मतलब होता है आर्थिक बंधन और एक्सप्लॉयटेशन का मतलब होता है शोषण। शोषण और आर्थिक बंधन के लिए वे लोग ऐसा कर रहे थे, उन लोगों का ऐसा मानना था। To talk of the nation as something undivided, इसलिए नेशन के बारे में बात करना, to talk of the nation, nation के बारे में बात करना as something undivided and whole, और नेशन के बारे में तब बात किया जाए या किया जाना चाहिए, या नेशन के बारे में जब हम बात करते हैं तो हमारा मतलब होता है ऐसे जगह से, ऐसे देश से जो अनडिवाइडेड है और जो संपूर्ण है, पूरा है। Is to become victim to class propaganda, जो ये क्या हो जाता है, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो ये दोषी हो जाता है, ये शिकार हो जाता है क्लास प्रोपेगेंडा का। क्लास वर्गों का जो प्रोपेगेंडा होता है, अलग-अलग वर्गों का जो प्रचार होता है, उसका शिकार कौन हो जाता है, एक राष्ट्र हो जाता है। वो अनडिवाइडेड नहीं रह जाता, उसके टुकड़े हो जाते हैं। जैसे भारत के टुकड़े हो गए आज़ादी के बाद, अंग्रेज़ तो चले गए, लेकिन सिंधु नदी घाटी सभ्यता से लेकर के, सिंधु नदी घाटी से लेकर के जो पूरा जो भारत का विस्तार था, भारत पाकिस्तान अलग हो गया, उसके बाद बांग्लादेश अलग हो गया, मतलब बहुत सारी वो, वो जो बटी वो उसलिए हुआ क्योंकि राष्ट्र का मतलब होता है अनडिवाइडेड एंड होल, इस पर काम नहीं किया गया। ठीक है, अगला पैराग्राफ है, the Indian nation is made of princes. India का जो नेशन है, इज़ का यूज़ किया है, मतलब क्या, ये उस समय लिख रहे हैं जिस समय भारत गुलाम था, या मतलब ये उस समय की को देख करके लिख रहे हैं, इसलिए हमारे लिए तो वो पास्ट है, लेकिन लिखने वाले के लिए क्या है, प्रेजेंट है। ठीक है, तो वो अपने हिसाब से उस समय की परिस्थिति को देख करके लिख रहे हैं। The Indian nation is made of princes, Bharat जो देश है वो राजकुमारों का देश है, राजाओं का देश है। इंडस्ट्रियलिस्ट, बड़े-बड़े पूंजीपतियों का देश है। इंडस्ट्रियलिस्ट मतलब उद्योगपतियों का देश है। बैंकर्स, बैंक वालों का देश है, बैंक के मालिकों का देश है, मर्चेंट्स व्यापारियों का देश है, पीजेंट्स किसानों का देश है और लेबरर्स मजदूरों का देश है। It is इत्यादि और भी बहुत सारे हैं। Nationalism does not mean the same thing to all these classes. ठीक, Nationalism जो है, जो राष्ट्रवाद है, वो इन सारे वर्गों के लिए एक नहीं है, इन सारे वर्गों के लिए अलग अलग है। The freedom of the one of them, इनमें से किसी एक की आज़ादी is not the same as the freedom of the other, दूसरे की आज़ादी नहीं है। इनमें से कोई एक क्लास अगर आज़ाद हो गया या कोई एक वर्ग अगर आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे वर्ग की आज़ादी भी हो गई। सबकी आज़ादी का अर्थ अलग अलग है, सबके राष्ट्रवाद का अर्थ अलग अलग है, सबके लिए राष्ट्र का मतलब अलग अलग है। ठीक है, nor is the manner in which they would fight for freedom the same for all. और वे लोग जो आज़ादी की लड़ाई लड़ेंगे वो सबके लिए एक नहीं होगा। ठीक, let us take the princes, हम लोग राजकुमार को लेते हैं, राजाओं को लेते हैं। ठीक है, वो लोग उन, उनके हिसाब से राष्ट्रवाद क्या है, उनके हिसाब से देश क्या है। Their freedom means, उनकी आज़ादी का मतलब कंप्लीट सॉवरेनिटी, पूरा का पूरा अपना शासन, संप्रभुता मतलब पूरे पर अपना राज्य। राजा का मतलब क्या होता है कि एक क्षेत्र विशेष पर उनका अपना शासन होना चाहिए, अपना राज्य होना चाहिए। ठीक है, तो कंप्लीट सॉवरेनिटी होनी चाहिए, which can be won only on the battlefield. और ये जबकि ये तो सिर्फ युद्ध भूमि पर जीता जा सकता है। ठीक, किसी देश को, किसी आप जो सॉवरेनिटी चाहते हैं, एक अपना प्रभुत्व चाहते हैं, तो ये तो केवल बैटल फील्ड पे होगा, युद्ध भूमि पर होगा, लड़के ही होगा। But which of these princes, लेकिन इसमें से किस प्रिंस की हिम्मत थी? सिंस 1857, अठारह के बाद किस राजा ने is in a position to go to war for sovereignty, क्योंकि अठारह में तो लगभग भारत के सारे छोटे बड़े राजाओं ने अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध शुरू कर दिया था, लेकिन हार गए ना। तो अठारह के बाद किस राजा के पास इतनी हिम्मत बची थी, वो इस पोजीशन में थे to go for to go to war, कि वो युद्ध के लिए जाएं, फॉर his sovereignty, अपने संप्रभुता के लिए, अपने युद्ध के लिए अंग्रेजों के खिलाफ जाएं, किस कोई उस पोजीशन में नहीं था। It is clear that, ये क्लियर है कि the princes must permanently remain vassals, जो प्रिंस थे, जो राजा थे, वो परमानेंटली हमेशा के लिए रह जाएं। क्या रह जाएं? वैसल्स। वैसल्स का मतलब होता है जमींदार, जागीरदार रह जाएं, दास रह जाएं, गुलाम रह जाएं, ऑफ ब्रिटिश इंपेरियलिज्म, अंग्रेजी हुकूमत का हमेशा के लिए जागीरदार, हमेशा के लिए ज़मींदार या हमेशा के लिए उनका गुलाम बनकर ही रहना एकमात्र उपाय अंग्रेजों राजाओं का उस समय रह गया था। तभी ना उनके पास वो पूरा पावर रहता, नहीं तो अगर वो अंग्रेज़ों के खिलाफ जाते तो अंग्रेज उन उनकी सारी संपत्तियां छीन लेते। तो दिस नेचुरली, ये naturally ranges them against the national movement in so far. और वास्तविक एकदम सिंपल सी बात है कि इसलिए वे लोग नेशनल मूवमेंट से, राष्ट्रीय आंदोलन के खिलाफ थे। राजा जो थे, राजा जितने भी राजा थे उस समय, वे लोग राष्ट्रीय आंदोलन के खिलाफ थे, ठीक है। In so far as it to oppose that imperialism, और वे लोग उस इंपेरियलिज्म को, उस गुलामी को, जो अंग्रेजों का जो हुकूमत था उसका अपोज नहीं कर सकते थे, उसका विरोध नहीं कर सकते थे। Here is the first breach in national unity, और ये पहला ब्रीच है और ये पहला उल्लंघन है, पहला दरार है राष्ट्रीय एकता में। उस समय, उस समय की बात कर रहे हैं Jayprakash Narayan, मैं अभी की बात नहीं कर रहा हूँ। उस समय राष्ट्रीय एकता में पहला दरार ये था कि राजा महाराजा जो थे वो राष्ट्रीय आंदोलन के लिए या आज़ादी की लड़ाई के लिए भारत का सपोर्ट नहीं कर सकते थे, अंग्रेज़ों का विरोध नहीं कर सकते थे, और ये National Unity में पहला दरार था, ठीक है।